हाय फ्रेंड्स, मैं अमित जैन, I T Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके पास ये wifi adapter है और आप Windows seven use करते हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत काम का होने वाला है। इसका driver आप किस तरीके से download करोगे और किस तरीके से install करोगे, आज इस वीडियो में यही सब कुछ मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखना, छोटा सा वीडियो है लेकिन मैं सारी चीज़ें क्लियर करूंगा इसके अंदर। अगर आपका एक driver download होने से काम नहीं हो रहा है तो दूसरा किस तरीके से अपन download करेंगे, तो मैं दो या तीन तरीके से download करना बताऊंगा और वहां से download करने के बाद आप किस तरीके से install करोगे वो भी बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखना। तो करते हैं दोस्तों वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों अपन आ चुके हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसका driver अपन किस तरीके से download करेंगे। तो करते हैं स्टार्ट। गूगल पे आ चुका हूँ मैं और यहाँ पे अपन को टाइप करना है wifi adapter eight zero two dot eleven और एन लगाना है उसके आगे और बाद में लिखना है download. ठीक है, इसको लिख के मैं एंटर मारा हूँ और यहाँ पे सी नेट की वेबसाइट का है सबसे ऊपर और इससे अपन राइट क्लिक करके then open पे क्लिक करेंगे और ये वेबसाइट ओपन हो गई है। और यहाँ पे download पे क्लिक करेंगे तो ये पहला driver अपना download हो जाएगा। आप सबसे पहले ये driver भी download कर सकते हो। download पे क्लिक किया मैंने यहाँ पे और ये driver download हो रहा है। ये इसने लोकेशन मांग ली है कि कहाँ पे आपको करना है और मैंने इसको यहाँ पे सेव कर दिया है। ठीक है, ये driver download हो चुका है। इस तरीके से मैंने पहला driver बताया। दोस्तों अगर ये driver आप download करते हो और उसके बाद आप इंस्टॉलेशन करते हो तो भी आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता। तो सेकंड बता रहा हूँ, ध्यान से देखना। आपको वही गूगल पे जाना है और यहाँ पे वही wifi adapter वही लिखना है। उसके बाद लिखना है Realtek one zero three zero, ये लिखकर एंटर मारना है। Realtek one zero three zero enter मारा। दोस्तों ये जो विंडो आई है इसके अंदर आपको सेकंड वाला लेना है, ड्राइव क्लाउड वाला। इस पर राइट क्लिक किया मैंने, then open new tab पे क्लिक किया मैंने, ये न्यू विंडो में ओपन हो गई है और यहाँ पे अपन को ये download करना है। तो इसको मैं यहाँ पे download this driver इस पर क्लिक करना है दोस्तों, इस पर, और मैंने इस पर क्लिक किया। दोस्तों इसके बाद सर्वर ऑफ ड्राइवर क्लाउड्स इस पर क्लिक करेंगे। Then आप क्लिक करोगे तो क्लिक करते ही ये ड्राइव वो download के लिए पूछेगा कहाँ पे आपको download करना है। Then इस पर सेव पे क्लिक कर देते हैं और ये सेव हो गया। इस तरीके से दोस्तों ये driver भी download हो गया। तो अपना सेकंड driver download हो चुका है। और एक driver और बता रहा हूँ मैं आपका, अगर ये दोनों के बाद भी आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता है तो दोस्तों तीसरा driver आप कौन सा download करोगे जिससे आपका फाइनली अगर आपका इंस्टॉलेशन नहीं हो पा रहा है तो ये फाइनली install हो ही जाए आपका। तो तीसरा अपन को क्या करना है कि आपको वही गूगल पे जाना है और यहाँ पे लिखना है wifi adapter, वही आप यहाँ तक लिखोगे और उसके बाद इसके अंदर मीडियाटेक और ऐड कर देंगे अपन, wifi adapter जो है मीडियाटेक, ठीक है, मीडियाटेक driver download ये लिख के एंटर मार देंगे। तो ये मीडियाटेक वाली जो वेबसाइट है सबसे पहली वाली, इस पर राइट क्लिक करके ओपन पे क्लिक करना। Then new window open हो गई है। इसमें अपन को क्या करना, ध्यान रखना दोस्तों, नीचे नीचे जाना है, नीचे नीचे, और ये यहाँ पे आपको, यहाँ पे देखो, ये यहाँ पे I S setup I C S ये वाला मिल जाएगा, विंडोज के नीचे जो लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। ध्यान रखना इसी पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक किया मैंने और ये सेव के लिए पूछ रहा है, तो अपन यहाँ पे सेव कर देंगे तो ये driver सेव हो जाएगा। दोस्तों ये मैंने तीन driver सेव किए हैं। अब देखते हैं कि इसके लिए कौन सा driver परफेक्ट रहने वाला है। ये मैं डेस्कटॉप में लगाने वाला हूँ और वहाँ पे windows 7 के अंदर अपन चेक करेंगे कि कौन सा driver install होगा। तो चलते हैं डेस्कटॉप पे और इसको install करके चेक करते हैं। तो दोस्तों अब ये जो wifi adapter है ये वाला, तो मैं इसको लगाने जा रहा हूँ इस डेस्कटॉप पे और अपन इस windows 7 वाले डेस्कटॉप पे और इसका driver install करेंगे। मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, ठीक है, मैंने लगा दिया है और मैंने इस पेन ड्राइव में इसके driver कॉपी कर लिए हैं, वो भी यहाँ पे लगा रहा हूँ। ठीक है, अब मैं यहाँ पे ये पेन ड्राइव ओपन कर रहा हूँ। ये पेन ड्राइव है दोस्तों, रिमूवेबल डिस्क, इस पर क्लिक क्लिक किया मैंने और ये मैं ओपन इसको बड़ा कर लेता हूँ आराम से। ठीक है, इसमें सबसे पहले अपन ये वाला driver डालते हैं, वीलैन driver वाला। ठीक है, तो इसके लिए क्या करेंगे, इस पर डबल क्लिक करेंगे, then इसमें जाएंगे। इसमें जाने के बाद यहाँ पे सेटअप का ऑप्शन है, setup dot E x ई, इस पर डबल क्लिक करेंगे। आपके इसके अंदर विनरार install होना ज़रूरी है, तभी ये प्रॉपरली काम कर पाएगा। यस, और ये सेटअप रन करा दिया मैंने। नेक्स्ट नेक्स्ट, और ये driver install हो रहा है इसके अंदर। देखते हैं कि वो लेता है कि नहीं लेता। अगर आपके पास विंडोज़ एट या windows ten है तो हो सकता है उसमें ऑटोमेटिकली ये install हो जाता हो। अगर नहीं हो पा रहा है तो ये driver उसमें भी काम देंगे, तो आप उनके लिए भी यूज में ले सकते हो। मैं फिनिश कर रहा हूँ और अपन चेक करेंगे। यहाँ पे आइकॉन तो नहीं आया, क्या पता install हुआ है कि नहीं हुआ। यहाँ पे आइकॉन तो नहीं आया। आ, यहाँ पे चलते हैं my computer पे right click, then properties, properties के बाद यहाँ पे डिवाइस मैनेजर, और इसके अंदर देखते हैं अपन, ये अदर डिवाइसेस में यहाँ पे शो कर रहा है, मतलब जो अपन ने driver install किया है उसने लिया नहीं है। तो दूसरा driver ट्राई करते हैं। दोस्तों दूसरा driver ये था अपना zero zero one Realtek Windows driver. इस पर क्लिक करता हूँ मैं, ये इस पर क्लिक किया मैंने, यहाँ पे क्लोज पे क्लिक किया, then इस पर क्लिक किया, इसमें भी सेटअप फाइल है, सेटअप फाइल पे डबल क्लिक किया और ये रन हो गई। install करना टिपिकल नहीं होता दोस्तों, आजकल सेटअप फाइल होती है, उसको डायरेक्ट डबल क्लिक किया, रन किया, नेक्स्ट नेक्स्ट किया और install हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती। और मैं आपको ये दो तीन driver install करना बता रहा हूँ। अगर ये दूसरे से भी नहीं होता है तो तीसरा फाइनली है, उससे तो हो ही जाएगा। तो इस तरीके से आप भी दो तीन चार जो मैंने बताए हैं वो सब driver download कर लीजिएगा, फिर उसके बाद ट्राई कर लीजिएगा, जिससे आपका install हो जाए, उससे आपका काम हो जाएगा। मैं इतने driver इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अलग अलग ब्रांड वालों के अंदर अलग अलग चिपसेट लगा होता है, तो वो दिखने में तो बाहर से एक जैसा ही होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो आ, अंदर से उसके अंदर driver कौन सा ले। ये रीस्टार्ट के लिए पूछ रहा है, मैं अभी इसको नो कर देता हूँ और पहले चेक कर लेते हैं कि वास्तव में इसने driver लिया कि नहीं लिया। यहाँ पे शो तो नहीं कर रहा, एक्शन पे क्लिक किया मैंने, इस पर राइट क्लिक करके स्कैन फॉर हार्डवेयर करके चेक कर लेता हूँ मैं। अगर driver लिया होगा तो यहाँ से शो कर जाएगा, ले लिया, नहीं लिया इसने driver नहीं लिया। ठीक है, आप उसके लिए रीस्टार्ट करके ट्राई कर सकते हो। मुझे तो वीडियो बनाना है इसलिए मैं इसको अभी ऐसे ही चेक करके बता रहा हूँ आपको। ठीक है, अब अपन तीसरा driver install कर रहे हैं। तीसरा जो driver था मैंने मीडियाटेक का install किया था, और मीडियाटेक जिसके अंदर I S setup dot ये वाला जो है ना, ये वाला अपन ने download किया था और मैंने यहाँ पे क्लोज कर दिया। ये इस पर डबल क्लिक करके इसको रन करा रहा हूँ मैं। Then yes, ये मीडियाटेक का driver है, यस, ठीक है, I accept, then next. यहाँ पे install driver है मीडियाटेक, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, नेक्स्ट install. थोड़ा साउंड का वाइब्रेशन आ रहा है इसके अंदर से, इसलिए आपको सुनने में नॉइस में प्रॉब्लम होगी। दोस्तों ये install हो रहा है और इधर देखिए यहाँ पे वाईफाई का आइकॉन आ चुका है यहाँ पे, और अपन क्लिक करके यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं कि ये शो करने लग गया है यहाँ पे। तो इस तरीके से दोस्तों ये driver इसमें install हो चुका है और अभी तक खैर चल रहा है इसके अंदर, अभी कंप्लीट होने वाला है।
और ये कंप्लीट हो गया है। ठीक है, ये फिनिश के लिए बोल रहा है, फिनिश कर दिया मैंने। ठीक है, ये driver install हो गया है। आप यहाँ से जो भी आपको कनेक्ट करना है उसको कनेक्ट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैंने फाइनली इसके अंदर driver install करके और आपको दिखा दिया है। पहले तीन तरीके के अपने download किए ड्राइवर्स, फिर उसके बाद तीनों तरीके के driver को install करके चेक किया, फिर लास्ट फाइनल वाला इसके अंदर install हुआ और ये अब आराम से आप कनेक्ट कर सकते हो। इस तरीके से आप दोस्तों download कर सकते हो। और अगर मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया तो दोस्तों लाइक करके जरूर जाना और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you for watching.